नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश इनानिया आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल INANIYA EDUCATION में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 2nd grade vacancy 2016 की आज जो सुनवाई होनी थी उसे संबंध में आज इस वीडियो को मैं लेकर आया हूं। दिन भर 2nd grade भर्ती 2016 से संबंधित व्हाट्सएप और फेसबुक पर तरह तरह के मैसेज वायरल होते रहे तथा तरह तरह के यहाँ पर डिसीजन आते रहे और साथ ही साथ कुछ ट्विटर अकाउंट के ट्वीट और कुछ टीवी चैनलों के जो स्क्रीनशॉट है वो भी व्हाट्सएप और फेसबुक पर वायरल होते रहे। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे आज दिन भर 2nd grade भर्ती 2016 से संबंधित क्या मैटर हुआ और आगे अब क्या करना होगा जिससे कि हमें जल्दी नियुक्ति मिल जाए। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर 2nd grade भर्ती से संबंधित जो भी इन्फॉर्मेशन आ, आपको सबसे पहले दी जाएगी और आगे की रणनीति भी बताई जाएगी। जैसा कि आपको पता है कि ये ट्वीट जो कि दोपहर को भी आ गया था, इस ट्वीट से संबंधित काफ़ी अभ्यर्थियों की ये प्रॉब्लम थी क्या ये ट्वीट है वो 2nd grade भर्ती 2016 से संबंधित है या किसी अन्य वैकेंसी से संबंधित है। तो इसी मामले को हम क्लियर करेंगे। सबसे पहले हम ट्वीट पढ़ लेते हैं, इसके बाद इस मामले को हम क्लियर करते हैं। द्वितीय श्रेणी संस्कृत अध्यापक भर्ती 2016 मामला, विवादित प्रश्नों से जुड़ा मामला, हाईकोर्ट ने नियुक्ति देने पर लगाई रोक, जस्टिस मनीष भंडारी की खंडपीठ ने दिए आदेश, अनिल कुमार जैन की अपील पर दिए आदेश, विवादित प्रश्नों की जांच विशेषज्ञ कमेटी से नहीं कराने को दी चुनौती। तो ये मामला हम देख लेते हैं कि हमारे पास क्या केस था। सबसे पहले ये रहा इनका केस नंबर और ये है वो अभ्यर्थी अनिल कुमार जैन, और इनने ये केस फायर किया था 3 जुलाई को, अर्थात इस केस को उनने 3 जुलाई को रजिस्टर्ड कराया और आज इसकी सुनवाई थी। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ये डीबी पे इसकी सुनवाई थी। तो ये एक अनसेलेक्टेड अभ्यर्थी, अर्थात ये सिलेक्टेड अभ्यर्थी नहीं है, लेकिन इस अभ्यर्थी का तब सिलेक्शन हो सकता है जब इसमें रिवाइज रिजल्ट आए। तो इस अभ्यर्थी ने जो पहले एक कमेटी गठित करनी थी, जो आरपीसी को 28 मई को बोला गया था कि आप एक कमेटी गठित करें तथा ये जो क्वेश्चन दिए गए हैं इन पर मामला बताएं, तो कमेटी गठित नहीं हुई थी। तो इसी संबंध में इस अभ्यर्थी ने अपील दायर कर दी और बोला, आरपीसी से पूछा कि ये कमेटी गठित क्यों नहीं हुई थी। तो आज जो रोक थी पहले से उसी रोक को यथावत रखा, अर्थात जो वैकेंसी पर पहले से रोक लगी हुई है उसी रोक को आगे यथावत रखा जब तक आरपीसी से संबंधित जवाब नहीं देती देती। तो ये मामला था, ये पूरा हमारी वैकेंसी से संबंधित है। और ये जो अभ्यर्थी था वो 2nd grade संस्कृत विषय से था, इसलिए यहाँ पर संस्कृत नाम आया था, यानी किसी सब्जेक्ट से शामिल नहीं था, इसलिए इसने जब बताया मीडिया को, वो मीडिया ने अपने अनुसार लिख दिया। तथा ये जो मैटर था वो हमारी वैकेंसी से संबंधित ही था।
अब हम बात करते हैं कि आरपीएससी द्वारा जो सात तारीख को एक याचिका दायर की हुई थी डीबी में, उस याचिका की आज सुनवाई होनी थी, उसका क्या हुआ, क्योंकि अधिकतर अभ्यर्थियों को उसकी इंतजार था। तो इस मैटर से संबंधित अभी तक मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई, अर्थात आरपीएससी द्वारा जो कि आज सुनवाई होनी थी, जो स्पेशल रेट लगाई हुई थी, उसकी आज कोई भी सुनवाई से संबंधित इन्फॉर्मेशन नहीं आई थी। इसकी इन्फॉर्मेशन थी जो विवादित तीन क्वेश्चन थी, इस पर स्टे लाई गई आरपीएससी और ये धरने स्थल पर भी बात हुई थी, इससे संबंधित आज पर कोई भी बात नहीं हुई। तो ये तो थी आज की बात। तो इससे संबंधित जैसे भी मुझे कोई इन्फॉर्मेशन मिलेगी मैं आपको जल्दी बता। अब हम बात करते हैं कि आगे क्या रणनीति है 2nd ग्रेड भर्ती 2016 की ज्वाइनिंग के लिए, अब आगे क्या करना है। इससे संबंध में मेरे पास थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पर आपको तेरह तारीख से जो कि आपके बीकानेर पर शिक्षा निदेशालय के पास वहाँ पर आपको धरने के लिए बुलाया जाएगा। ये धरना जो तेरह तारीख है ये नाइन्टी परसेंट कन्फर्म डेट है, इसने आगे न पीछे होने के कम ही चांस है और इस डेट पर धरना लगने की पूरी चांस है। तो आपसे सहयोग रहेगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ पर पहुँचे और आगे भी इसमें मैं अपडेट दे दूँगा। अर्थात तेरह को अगर भरना है तो मैं बारह तारीख को आपको पहले ही बता दूँगा कि कल आना है या नहीं आना है। तो इसको ध्यान में रखते हुए ये तेरह तारीख है, आप इसके अनुसार अपनी जो तैयारी है वो कर ले, क्योंकि अगर हम धरना नहीं देंगे तो हमारी ज्वाइनिंग कहीं पर नहीं होगी। आपको 2019 तक ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी, क्योंकि ऐसे ही मामले चलते हैं, कोर्ट में कोई निर्णय नहीं आता है, हमें कोर्ट के अधीन ही नियुक्ति मिलेगी, कोर्ट से कोई मामला सुलझा नहीं है। अब तक वैकेंसियाँ जो दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, दो हज़ार छः की वैकेंसियाँ पड़ी है, उनकी भी कोर्ट में सुनवाई चलती रहती है, तो कोर्ट से कोई मामला सुलझता नहीं है। तो इसको ध्यान में रखते हुए हम कोर्ट के अधीन ही नियुक्ति होगी और वह वहाँ से शिक्षा निदेशालय ही हमारी अपील करेगा। शिक्षा निदेशालय इस आधार पर कहेगा कि स्कूलों में तालाबंदी हो रही है, शिक्षकों की कमी है, तो इसको ध्यान में रखते हुए इन शिक्षकों जो चयनित शिक्षक है इनको कोर्ट के अधीन नियुक्ति दी जाए ताकि स्कूलों में जो तालाबंदी है वो रुक सके और उनको पूर्ण सके हो। और उसके बाद वो ऐसा बोल देंगे कि अगर इनके फैसला छात्रों के हित में आता है तो हम पद सर्जित करके इन छात्रों को हम ज्वाइनिंग दे देंगे। तो इसी मामले के आधार 1st ग्रेड 2015 के अभ्यर्थियों ने ज्वाइनिंग ली थी, इसी आधार पर हम ज्वाइनिंग लेंगे। लेकिन ये ज्वाइनिंग तभी संभव है जब हम बीकानेर कार्यालय के सामने धरना देंगे। तो इससे संबंधित जल्दी अनुमति मिल जाएगी और काफ़ी अभ्यर्थी वहाँ पर अनुमति के लिए कार्यरत हैं और साथ ही साथ जो टीम थी अजमेर में वो टीम भी वहाँ पर कार्यरत रहेगी और साथ ही साथ जल्दी आपको अन्य अपडेट दे दी जाएगी। और रही बात आज के केस की, तो इसकी भी अपडेट आपको जल्द से जल्द मैं इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। लेकिन यहाँ से अभ्यर्थियों और हमारे पक्ष में कोई फैसला नहीं आया, इसलिए हमारे पास कोई सूचना नहीं आई। हो सकता है कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो या नेक्स्ट डेट मिली हो, वो कोई खास बात नहीं है, इसलिए ये अभी तक जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें तथा उन सेलेक्टेड अभ्यर्थियों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वो तेरह तारीख को अधिक से अधिक आ सके।
और आपके कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद दोस्तों।